हाई मेरी बात सुनो करोना बहुत ज़्यादा फैल गया है, करो कुछ ना करो मुझे फरक नहीं पड़ता, पट प्लीज गर से भार मत निकल न, पता नहीं कौन किसका है, कौन किसका नहीं है, करोना इतना फैल गया है, कि लोग बात को है अपने हाथों को सेनिटाइज रखिए हाथ बार बार दोते रहिए मुझे पतल कुछ लोग के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है बट स्टिल आप हाथ दोते रहिए आपने सेफटी के ही मामला है मास्क लगा के रखिए और बाहर तम निकलिए मोधी जी ने अभी एक अनॉ आप देखिए फेस्बुक देखिए इंस्टाग्राम देखिए और एक और चीज मैं कर रहा हूं अपनी साइट से कि तीन बजे मेरेड एंटर्व्य होगा इंस्टा पे लाइव तो आप मेरा इंटर्व्यू देख सकते हैं जो लोग मुझे हेट करते हैं वो भी देख सकते ह तो देखो अपना टाइम पास करो और संडे को कोई बाहर नहीं निकलेगा इस चेन को तोड़ने के लिए यही एक उपाय है संडे को डूंट गो आउट हमें कोरोना खतम करना है यह हलो एवरीबडी जैसा कि हम सबसे कहा गया है कि अभी हम घर पर ही रुके हैं और किसी से न करने को नहीं है और करने के लिए तो बहुत कुछ है अगर हम करना चाहें तो घर की सपाई करना अपने कबद साफ करना इस घर भी साफ रहेगा ताइम भी कटेगा और मुझे ऐसा लगता है कि हम जो शिकायत कर रहे हैं यह बोर्डम की आइटिंक हमें उन लोगों के बारे म खाना आता है इनके लिए यह वक्त जादा मुश्किल वाला है क्योंकि उन्हें अपनी जान की परवा ना करते हुए भी अपने परिवार का पालने के लिए उनकी रूटी कमाने के लिए बाहर निकलना पड़ रहा है तो आइटिंक इतना रिस्पॉंसिबल तो हम हुई सकते है और अपने लिए रिस्पॉंसिबल होना तो जरूरी है लेकिन उससे जादा हमारे लवड़ बंस के लिए हमारे घर में बच्चे हैं हमारे बहुत सारे लोग हैं जिनके मम्मी पापा साथ साल से उपर हैं जिनके लिए यह रिस्क जादा है तो आइटिंक अगर हम इसे प् भांजे भांजियों बच्चों से प्यार करते हैं तो इतनी रिस्पॉंसिबिलिटी तो हम लेगी सकते हैं और जैसा की कल जन्दा कर्फ्यू भी है तो प्लीज उसे फॉलो करें सोबे साथ से लेके रात के नौ बजे तक घर से बाहर ना निकलें इस लॉक्टाउन तो प्ली वक्त भी कर जाएगी